Hello students, I am Harshita Rathore और मैं आप सबका HN ADHYAYAN पर स्वागत करती हूँ। I hope सब लोग अच्छे होंगे, बहुत ही बढ़िया होंगे और जो भी बच्चे जून के एग्जाम के लिए तैयारी करना चाहते हैं उन लोगों ने तैयारी को करना शुरू भी कर दिया होगा। ठीक है, हम लोगों ने भी हमारे चैनल पे बैचेस को स्टार्ट कर रखा है। पेपर वन और पेपर टू हिंदी साहित्य दोनों के ही बैचेस आपको अवेलेबल मिलेंगे हमारे चैनल पे। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो बैचेस के अंदर एनरोल करने के लिए तो आप हमारे बैचेस को ले सकते हो। बैचेस की पूरी इन्फॉर्मेशन आपको हमारे telegram चैनल जो है HINDI NARI, उसके ऊपर आपको पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी हमारे बैचेस की कि कौन कौन से वीडियोस मिलेंगे आपको, क्या क्या वीडियोस मिलेंगी, हिंदी इंग्लिश में आपको नोट्स रहने वाले हैं, आपके live discussion, mock test, practice सब कुछ आपको उस बैचेस के अंदर मिलेंगे और उसकी पूरी जानकारी आपको हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगी। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो हमारे बैचेस के अंदर एनरोल करने के लिए तो आप हमारे साथ में जुड़ सकते हो और अपने एक स्ट्रक्चर्ड तरीके से जून के एग्जाम के लिए प्रिपरेशन को शुरू कर सकते हो। ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उन बच्चों के लिए जो कि बिगनर्स हैं, जो जो फर्स्ट टाइम जून के अंदर एग्जाम देने वाले हैं, जो फर्स्ट टाइम अपनी प्रिपरेशन को शुरू कर रहे हैं। ठीक है, तो उनके मन में काफ़ी ये डाउट होता है कि मैम हम पहली बार तैयारी को शुरू कर रहे हैं पेपर के लिए, तो हम कैसे, कहाँ से शुरुआत कहाँ से करें, क्योंकि जो बच्चे ऑलरेडी तैयारी शुरू कर चुके हैं, जिन्होंने एक दो बार पेपर दे दिया है या फिर जिनका नेट हो चुका है, जो जेआरएफ के लिए तैयारी कर रहे हैं, उनको तो पता होता है भाई हाँ क्या पढ़ना है, हमको कैसे पढ़ना है, हमारी तैयारी कैसे हमको शुरू करनी है। लेकिन जो बच्चे पहली बार पेपर देने वाले होते हैं उनके लिए सबसे पहला ही ये सवाल उठता है उनके मन में कि मैम हम शुरुआत करें तो करें कहाँ से, कैसे अपनी है ना स्टार्टिंग कैसे करें, पढ़ाई करने की शुरुआत कहाँ से करें। ठीक है, तो उन सभी बच्चों के लिए ये वीडियो होने वाली है, बिगनर्स के लिए ये वीडियो होने वाली है कि भाई आप उनको अपनी पढ़ाई को शुरू कैसे करना है और इन छः महीने के अंदर कैसे उनको धीरे धीरे करके अपने है ना जून तक अपने सिलेबस को भी कंप्लीट करना है, प्रैक्टिस भी करनी है, मॉक टेस्ट भी लगाने हैं, पीवाईक्यूज भी करना है, रिवीजन भी करना है, ये सब कुछ करना है। तो एक स्ट्रक्चर्ड तरीका उनके पास में होगा तब जाके ये सारी चीज़ें पाँच महीने में, छः महीने में कंप्लीटली कंप्लीट हो पाएगी। ठीक है, तो इन सभी चीज़ों के बारे में आज मैं इस वीडियो के अंदर बात करने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो मैं आपसे कहूँगी कि जो भी बच्चे बिगनर्स हैं वो सबसे पहला और सबसे काम है ना, सबसे फर्स्ट काम उनका यही होना चाहिए कि वो सबसे पहले अपना सिलेबस को डाउनलोड करें और अपने सिलेबस को चेक कर लें, पेपर वन का और पेपर टू आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो भी आपका पेपर टू है उसके अकॉर्डिंग आपका सिलेबस आप चेक कर लो, पेपर वन का और पेपर टू का, कि भाई कौन कौन से चैप्टर आपके सिलेबस के अंदर दिए हुए हैं, आपको क्या क्या पढ़ना है। क्योंकि जब तक आपको ये नहीं पता होगा कि आपको पढ़ना क्या है तो आप है ना दूसरा स्टेप ही नहीं ले पाओगे। तो सबसे पहला स्टेप आपका यही होना चाहिए कि आप सिलेबस को डाउनलोड करो और उस सिलेबस को अच्छे से पढ़ो कि भाई दस चैप्टर हैं तो उस चैप्टर के अंदर भी आपको टॉपिक दिए हुए हैं। फर्स्ट चैप्टर अगर आपका टीचिंग एप्टीट्यूड है तो उसमें आपको क्या क्या पढ़ना है वो अंदर के टॉपिक्स भी आपके मेंशन है आपके सिलेबस के अंदर। अगर आपको सिलेबस नहीं मिल रहा है तो मैंने एक है ना डिटेल्ड सिलेबस के ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो के साथ में डिस्कशन किया है यूट्यूब के ऊपर हमारे चैनल पे, आप मेरी वीडियोस को जाके देख सकते हो। आपको एक डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी सिलेबस की कि भाई आपके कौन कौन से टेन चैप्टर्स है पेपर वन के और उन चैप्टर्स के अंदर भी कौन कौन से टॉपिक्स आपके दिए हुए हैं जो आपको पढ़ने हैं। ठीक है, आप मेरी वीडियोस को भी जाके रिफर कर सकते हो। ठीक है, तो सबसे पहला स्टेप तो हो गया कि आपको सिलेबस को देखना है।
दूसरा स्टेप है कि आप क्या कर सकते हो, प्रीवियस ईयर के पेपर्स को एनालाइज कर सकते हो, ठीक है। अब कुछ बच्चे इस स्टेप को स्कीप कर देते हैं, कुछ तीसरे स्टेप पे बढ़ जाते हैं, लेकिन अगर मैं कहूँ आपसे कि आप क्या करो, सिलेबस देख लिया, सिलेबस देखने के बाद में आप क्या करो, प्रीवियस ईयर के दो चार पेपर उठा के देख लो। उन पेपर को सॉल्व करने की कोशिश मत करना कि भाई मैं है ना पहले क्वेश्चन से पचास क्वेश्चन तक सभी को सॉल्व करने की कोशिश करूँ। अभी सॉल्व करने की कोशिश करोगे तो होगा कुछ नहीं, आपको एक भी क्वेश्चन का जवाब नहीं आएगा, आपका मोराल डाउन हो जाएगा और आप सोचने लगोगे कि, कि भाई पता नहीं ये तो क्या लिखा हुआ है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, मुझसे पता नहीं पेपर क्लियर होगा नहीं होगा। ये सारे सवाल फिर आपके मन में उठने लगेंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिर्फ पेपर को उठाना है और उनको देखना है कि भाई किन टॉपिक से आपके क्वेश्चन कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, बस इतना सा करना है। सॉल्व करने की कोशिश बिल्कुल मत करना उनको, ठीक है, क्योंकि अभी आपने पढ़ा नहीं है ना उस चीज़ को, तो जब तक पढ़ोगे नहीं तब तक आएगा कैसे वो। हाँ पढ़ लो एक बार, पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लो, उसके बाद में उठा के सॉल्व भी कर लेना, उनको भी सॉल्व भी हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन शुरुआत में अभी से ही सॉल्व करने की कोशिश मत करना, सिर्फ पेपर को उठाना और देखना है कि किस किस टॉपिक से कैसे कैसे क्वेश्चन पूछ रहा है NTA आपसे एग्जाम में, ताकि आपके दिमाग में एक आइडिया रहे कि भाई अच्छा इस इस टॉपिक से ऐसे ऐसे क्वेश्चन मुझसे पूछे जा रहे हैं, तो मुझे इन इन टॉपिक्स पे ज़्यादा फोकस करना है और मुझे ऐसे ऐसे बड़े बड़े क्वेश्चन मुझसे पूछ रहे हैं, मुझसे मैच द फॉलोइंग के क्वेश्चन पूछ रहे हैं, या फिर मेरे से अब स्टेटमेंट बेस्ड वाले क्वेश्चन ज़्यादा पूछने लगे हैं, तो मेरे को उन टाइप्स के क्वेश्चन की ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। ये वाला जो पॉइंट है वो मैंने आपको सिर्फ इसलिए बताया है ताकि आपको पता चल जाए, आपको एक आइडिया हो जाए कि भाई NTA पेपर किस तरीके से पूछता है, ताकि आप पहले से ही प्रिपेयर रहो उस तरीके के पेपर के लिए प्रैक्टिस करने के लिए, अपना है ना प्रिपरेशन करने के लिए, ठीक है। तो आप क्या करो, सिलेबस देखो, सिलेबस देखने के बाद में ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक दो पेपर उठा के देख लो प्रीवियस ईयर के पेपर के भी किस तरीके से कौन कौन से टॉपिक से कौन कौन से क्वेश्चन कैसे कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं एग्जाम के अंदर, ठीक है। और फिर अपनी तैयारी शुरू कर दो। फिर तीसरा स्टेप क्या होना चाहिए आपका, सेक्शन वाइज, हर एक एक चैप्टर वाइज। अब कुछ बच्चे बोलते हैं कि हम है ना ईजी चैप्टर से शुरू करेंगे, कुछ बोलते हैं कि हमको जो टफ लगता है हम उससे शुरुआत करेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग देख लो, आपको ईजी से शुरू करना है, टफ से शुरू करना है, कैसे भी कर लो, लेकिन मेरी मानो तो सिंपल सा तरीका उठाओ, पहला चैप्टर जो है उसी से ही उठा के अपनी तैयारी शुरू कर दो, क्योंकि करना तो फर्स्ट टू टेन टोटल दस चैप्टर दिए हुए हैं, सारे कंप्लीट करने हैं, ठीक है। तो अब आप है ना सीक्वेंस वाइज ही चल लो, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ ऐसे ही चल लो तो ज़्यादा ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो आप फर्स्ट चैप्टर से उठा के अपना एक एक सेक्शन उठाओ और अपना सबसे पहला गोल ये रखो कि मुझे क्या करना है, सबसे पहले मेरे को अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, क्योंकि सिलेबस इतना वास्ट इतना लेंदी है ना कि बच्चे सिलेबस ही नहीं कंप्लीट कर पाते हैं पाँच छः महीने के अंदर, क्योंकि पढ़ने के लिए आपके पास में बहुत कुछ है, ठीक है। NTA ने लिख दिया है कि टीचिंग एप्टीट्यूड में आपको लेवल्स पढ़ने हैं। अब लेवल्स में कहाँ तक पढ़ना है, पढ़ते जाओगे पढ़ते जाओगे, एक टॉपिक बहुत बड़ा है उसका कहीं पे भी फुल स्टॉप नहीं दिया हुआ है। आपको खुद को देखना होगा कि भाई अब ठीक है यहाँ तक हो गया है, अब मुझे सिर्फ इतना ही पढ़ना है, मुझे नेक्स्ट टॉपिक पे जाना है, ठीक है। तो आपको वो सब कुछ अपने अकॉर्डिंग डिसाइड करना होगा, वरना पढ़ने के लिए बहुत कुछ है, बच्चे सिलेबस ही नहीं कंप्लीट कर पाते हैं। तो सबसे पहले आपका माइंडसेट होना चाहिए कि भाई मेरा सिलेबस तो कंप्लीट हो एटलीस्ट, ठीक है।
तो फिर धीरे धीरे एक एक सेक्शन वाइज क्या करो, एक एक चैप्टर को उठाओ, उसके अकॉर्डिंग अपना टाइम टेबल बनाओ कि भाई मेरे को कितने दिन में ये चैप्टर खत्म करना है, ये टॉपिक खत्म करना है, और फिर उसके अकॉर्डिंग धीरे धीरे एक एक चैप्टर को खत्म करो और फिर अपना सबसे पहले सिलेबस को कंप्लीट करो, ठीक है। और साथ ही साथ एक जो बात है वो ध्यान में रखना कि आपको सिलेबस को कंप्लीट करने का सिर्फ ये मतलब नहीं कि सिर्फ टेन चैप्टर्स को उठा लिए और सिर्फ पढ़ लिए, नोट्स बना लिए, उनको सजा के रख दिया, नहीं, उनका साथ ही साथ रिविजन भी होना चाहिए। बच्चे क्या करते हैं, या तो सिलेबस कंप्लीट करने में ही लग जाते हैं कि भाई मेरे को तो फर्स्ट टू टेन पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है, अच्छे अच्छे राइटिंग में नोट्स को बनाने हैं, उसको सजा सजा के और बस अलमारी के अंदर रख देना है। ऐसा नहीं करना है, आपको साथ ही साथ रिविजन भी करना है, क्योंकि रिवीजन नहीं करोगे जब तक तो फिर आगे पाठ पीछे सपाट होता रहेगा, क्या पढ़ा है क्या नहीं पढ़ा है कुछ समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो आप है ना सात दिन के अंदर कोई भी एक दिन उठा सकते हो जिसमें आपको क्या करना है, पूरा रिविजन करना है। मैं तो बच्चों को यही बोलती हूँ कि भाई संडे उठा लो, ठीक है, ताकि आपका एक दिन खुद का रेस्ट, आपको भी रेस्ट मिल जाएगा, थोड़ा सा आराम भी कर लोगे। और उस दिन में जो भी आपने मंडे टू सैटरडे जो भी आपने नए टॉपिक्स पढ़े हैं, जो भी कुछ नया पढ़ा है, उन सब का रिविजन आपको संडे को करना है। सारा सातों दिन का रिविजन कर लेना, ठीक है, मंडे टू सैटरडे का सारा रिविजन कर लेना आप और उसकी प्रैक्टिस कर लेना, और आपको थोड़ा सा टाइम भी रेस्ट करने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो कोई भी आप दिन रख लो, संडे रख लो, मंडे रख लो, अपने अकॉर्डिंग कुछ भी टाइम रख लो, लेकिन प्रॉपर रिविजन करते रहो, साथ ही साथ सिलेबस कंप्लीट करो और साथ ही साथ उसको चेक करते रहो कि भाई हाँ जो मैंने पढ़ा था पिछले पाँच दिन में, चार दिन में, क्या वो चीज़ अभी तक मेरे दिमाग में है या फिर नहीं है, ठीक है। क्योंकि हमारा पेपर जो है वो अभी छः महीने बाद तक है, तो हमको सिर्फ चीज़ों को चार पाँच दिन के लिए नहीं रखना है अपने दिमाग में, छः महीने बाद तक रखना है कि भाई अभी जो हम पढ़ रहे हैं वो पाँच महीने छः महीने बाद हमारे दिमाग में रहे, हम जाके पेपर दे के आए, उसको पेपर के अंदर अप्लाई कर पाएँ, ठीक है। तो वो तभी होगा जब आप प्रॉपर रिविजन करोगे चीज़ों का, ठीक है। फिर आपका नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए, अब धीरे धीरे अपना सिलेबस कंप्लीट करो और साथ ही साथ प्रैक्टिस पे भी ध्यान दो। एक चैप्टर कंप्लीट हो गया, टीचिंग एप्टीट्यूड आपने कंप्लीट कर लिया, तो उसके फिर कुछ क्वेश्चंस उठाओ, फिर प्रीवियस ईयर का पेपर उठाओ, उसमें जो भी टीचिंग एप्टीट्यूड से क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको फिर सॉल्व करने की कोशिश करो, या फिर मॉक टेस्ट उठाओ, जो भी आपको देख, जैसे भी आपको है ना सही लगता है, आप कुछ प्रैक्टिस के क्वेश्चंस देखो और प्रैक्टिस करो उन क्वेश्चन की कि भाई टीचिंग एप्टीट्यूड मेरा कंप्लीट हो चुका है, तो क्या अब इसके मैं क्वेश्चंस को सॉल्व कर पा रही हूँ या फिर नहीं कर पा रही हूँ, ठीक है। कर पा रहे हो तो, तो फिर आप नेक्स्ट चैप्टर पे चले जाओ, है ना, दूसरा चैप्टर उठा लो। और अगर आपको लग रहा है कि भाई नहीं, मुझसे क्वेश्चंस अभी भी सॉल्व नहीं हो रहे हैं, तो फिर देखो कि भाई कहाँ पे कमी रह रही है, क्यों मुझसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे हैं, वापस से टीचिंग एप्टीट्यूड पे आओ, जो टॉपिक्स आपसे सॉल्व नहीं हो रहे हैं उनको दोबारा से रिवाइज करो, ठीक है। एक चैप्टर जब तक आपका हंड्रेड परसेंट कंप्लीट नहीं हो जाता है, पूरा कंप्लीट नहीं हो जाता है, तब तक दूसरे चैप्टर पे मत जाना। अब क्यों मत जाना, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं, एक चैप्टर कर लिया, ठीक है, प्रैक्टिस कर ली, दो चार क्वेश्चन सॉल्व हुए, सोचते हैं ठीक है बाद में कर लेंगे, बाद में इसको प्रैक्टिस कर लेंगे, पहले मैं दूसरा चैप्टर कर लेती हूँ, फिर दूसरे पे चले जाते हैं, फिर सेम उसको करते हैं, फिर उससे थोड़ा बहुत रह जाता है, फिर सोचते हैं मैं तीसरा कर लेती हूँ। और ऐसे करते करते क्या होता है, हर एक चैप्टर से कुछ ना कुछ चीज़ें उनकी रह ही जाती है और फिर लास्ट में जाके उन सबको कंप्लीट करने का टाइम ही नहीं मिलता है उनको। तो एक चैप्टर उठाओ, उसको पूरा हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करने की कोशिश करो, फिर ही जाके दूसरे चैप्टर पे जाओ, ठीक है? ताकि आपका कम से कम जो आप कर रहे हो वो आपका हंड्रेड परसेंट कंप्लीट रहे, आधा अधूरा छूटा हुआ नहीं रहना चाहिए, ठीक है? फिर धीरे धीरे हर एक चैप्टर का रिविजन करते रहो, प्रैक्टिस करते रहो और फिर लास्ट में आपको मॉक टेस्ट लगाने हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, ठीक है? और जब भी आप रिवीजन करो तब साथ ही साथ उसके शॉर्ट नोट्स भी बनाते रहना। आप जो नोट्स बनाओगे वो तो बनाओगे ही, लेकिन जब आपका एक दिन बाद में जो आपका एग्जाम होने वाला होगा ना, तब आपके पास में उन बड़े बड़े नोट्स को पढ़ने का फिर टाइम नहीं रहेगा। तो जब भी आप रिविजन करो ना, उस टाइम पे अपने शॉर्ट नोट्स बनाते रहना। जो भी आपकी डेट्स हैं, आपके सब्जेक्ट के अभी भाई जो, जो आपका पेपर तो आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होता है, अगर उसमें कुछ याद करने वाली चीज़ें हैं, कुछ फैक्ट वाली चीज़ें हैं, कुछ डेट्स दी हुई है, ठीक है, कुछ है ना आपको प्रोपाउंडर्स के अगर नेम्स को लर्न करना है, कुछ याद करने वाली जो भी चीज़ें हैं उनकी क्या करो, शॉर्ट नोट्स बना लेना, ताकि बार बार उसका रिविजन करते रहो और जब एक दिन बाद आपका पेपर हो तो फिर वो आपको रिवाइज करने के लिए भी ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को फॉलो करोगे तो आपकी जो प्रिपरेशन है वो बहुत अच्छी हो जाएगी, ठीक है। धीरे धीरे अपना सिलेबस कंप्लीट करो, रिविजन करते रहो, प्रैक्टिस करते रहो साथ ही साथ, और फिर जब आपकी एग्जाम आएगी तब जो भी अलग STRATEGY होगी वो भी मैं आपके साथ में शेयर करूंगी, ठीक है। तो अभी ये STRATEGY रहने वाली है, इसके अकॉर्डिंग ही आपको अपनी प्रिपरेशन को अभी से ही शुरू कर देना है, ठीक है। पाँच छः महीने हैं, इसके अकॉर्डिंग रोज कंसिस्टेंट रह के पढ़ाई करनी है, कुछ ना कुछ आपको डेली कंप्लीट करना ही है, अपना एक टॉपिक उठाना है, डेली उसको पढ़ना ही है, ठीक है। तो ये आपकी आज की है ना वीडियो थी। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, इंटरेस्टिंग लगी होगी, आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा इस वीडियो से। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक एंड शेयर करना और मेरे को कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपकी और कोई क्वेरी है, कोई आपकी और सजेशन है जिस पे आप अगर चाहते हो कि मैं वीडियो बनाऊँ, तो आप मेरे को सजेस्ट कर सकते हो कॉमेंट बॉक्स के अंदर, ठीक है। Thank you.